घर पे रोटियों को रखने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं कपड़े का या फिर किसी पेपर का। रोटियाँ क्या होती हैं, गिलक जाती हैं, है ना, गिलक भी जाती हैं और कभी-कभी उनमें स्मेल भी आने लगती है। और ये जो कपड़े होते हैं ना, इनकी साफ़ सफाई पे हमें बहुत ध्यान देना पड़ता है। तो इसको देखते हुए मुझे मीशो पर मिले ऐसे गजब के प्रोडक्ट जिसको मतलब मैं फर्स्ट टाइम सुन रही थी, मैं भी सरप्राइज़ थी कि ऐसी चीज़ें भी मार्केट में आती हैं, मुझे बिल्कुल पता नहीं था और शायद आप में से बहुत से लोगों को भी ये चीज़ पता नहीं हो। तो ये है रोटी रखने के कवर या फिर बॉक्स। ये एक सौ तिरानवे में मुझे पाँच पीस मिले हैं, जो कि बहुत सस्ते थे। इसमें रोटी गीली नहीं होती है क्योंकि इसमें मैं अभी सब कुछ बताऊंगी आपको। और साथ ही साथ जो रोटी है उसमें स्मेल नहीं आती है, इनको धोना भी बहुत आसान होता है। अब मैं आपको पहले इसको दिखा देती हूँ अच्छे से। इसमें इस तरह से चैन दी हुई है जिसको खोलने पर पूरा ही बॉक्स खुल जाता है, जिसमें रोटियां रखना बहुत आसान हो जाता है। इसमें आराम से आप 20 से 22 रोटियां रख सकते हैं, मतलब अच्छी खासा इसमें स्पेस मिल जाता है, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। बस रोटियों को रखना है, इस चैन को बंद कर देना है। अब आप चाहे तो इसको डायरेक्टली ऐसे ही रखे रहने दे सकते हैं, या फिर आप चाहे तो इसको जो भी आप यूज़ करते हैं बर्तन, चाहे हॉट केस हो गया या जो भी स्टील का बर्तन हो गया, उसमें उसके अंदर भी इसको रख सकते हैं। तो ये आपकी चॉइस है। और इसमें जो रोटी है उसमें जितनी नमी बनती है, जैसे रोटियां रखते हैं ना तो नमी सी बन जाती है, तो इसका जो कपड़ा लगा हुआ है थोड़ा सा फॉर्म, मतलब फॉर्म इसके अंदर है, जिसकी वजह से ये सोक कर लेता है नमी को और रोटियां गीली नहीं होती हैं और ये बहुत आसानी से वॉश हो जाते हैं। इनको धुलने में बिल्कुल दिक्कत नहीं होती है। तो आप इनको धो लीजिए तो बिल्कुल भी स्मेल भी नहीं आती है रोटियों में, बहुत अच्छे से आप इसको मेंटेन कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा है, लिंक दे दिया है, आप चेक कर लीजिएगा। अब चलिए तो इसी से जुड़ा हुआ दूसरा प्रोडक्ट भी दिखाती हूँ। ये भी रोटी का कवर ही है, लेकिन इसको दूसरे तरीके से डिज़ाइन किया गया है। वो थोड़ा फ्लैट था। अगर आपकी बहुत बड़ा परिवार है, मान के चलिए 10-12 लोगों की फैमिली है, आपको काफ़ी अच्छा स्पेस चाहिए, तो आपके लिए ये बहुत अच्छे हो सकते हैं। इसको कुछ इस तरह से डिज़ाइन किया गया है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। वो फ्लैट थे, ये थोड़ा पिटारे के रूप में है, तो ये भी बहुत अच्छा है। कम रोटियां रख दीजिए, काफ़ी सारा इसमें स्पेस बना रहेगा। तो इसमें भी सेम चैन दी गई है और एक इस तरह से पकड़ने के लिए दिया गया है। आराम से आप कहीं पे भी एक जगह से दूसरी जगह मूव करा सकते हैं और इसको भी आप डायरेक्टली ऐसे ही रख सकते हैं और किसी बर्तन में चाहे तो उसमें भी रख सकते हैं। इसमें भी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है, ए वन है। मतलब मम्मी तो खुश हो गई थी इसको देख करके कि ऐसी चीज़ें भी मार्केट में मिलती हैं, रोटी का कवर भी मिलता है, उनको तो यही लग रहा था। तो ये बड़े साइज़ के कवर मुझे पड़े हैं दो सौ चौदह रुपये के तीन, मतलब तीन का पूरा सेट है, आपको तीन मिलेंगे एक बार में, तो काफ़ी लंबे समय तक आपके लिए हो जाएगा। एक वॉश करके रख दिया तो दूसरा यूज कर लिया है ना। तो रोटी देख सकते हैं कितनी सारी इसमें बन गई है। तो बहुत अच्छे प्रोडक्ट हैं, जल्दी से जाइए चेक कर लीजिए। ऐसी नई नई चीज़ें मिलती हैं मार्केट में, मैं आपके लिए कितनी मेहनत से ढूंढ ढूंढ के लेके आती हूँ ताकि आप लोगों को पता चल सके, आपकी डेली लाइफ काफ़ी आसान हो सके। सो लिंक दे दी है, इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिएगा बाय डी एम पी पी, कुछ भी टाइप कर देना, सो आपको मिल जाएगा लिंक ऑटोमेटिकली मैसेज बॉक्स में, आप चेक कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। मिलते हैं अगले प्रोडक्ट में अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।